Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
I'm superhuman.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar Tak. मैं हूं आपके साथ सुकन्या सिंह। एनडीए के सीट शेयरिंग का फॉर्मूला सामने आ गया और उसके बाद उस पर एनालिसिस का दौर भी शुरू हो गया। सीट शेयरिंग के फॉर्मूले को देखने के बाद राजनीति के जानकार ये दावा कर रहे हैं कि नीतीश कुमार ने बीजेपी को फंसा लिया। बता दें कि नीतीश कुमार अपने राजनीति के सबसे बुरे दौर से गुजर रहे हैं। 2020 के विधानसभा चुनाव में 43 सीटों पर सिमट कर नीतीश कुमार बिहार की तीसरे नंबर की पार्टी बन गए थे और दोबारा जब उन्होंने RJD के साथ हाथ मिलाया, महागठबंधन के साथ जाकर बिहार में तख्ता पलटकर सरकार बनाई, उसके बाद नीतीश की विश्वसनीयता पर थोड़े सवाल उठने लग गए थे। और फिर दोबारा जब नीतीश कुमार ने इस जनवरी फरवरी में यू टर्न लिया, उसके बाद नीतीश की गिनती अनप्रेडिक्टेबल नेताओं में होने लगी। माना यह जाने लगा कि नीतीश कुमार बिहार की सियासत में बोझ बन गए हैं और इस बात का सबसे ज्यादा प्रचार प्रसार बीजेपी ने उस दौर में किया जब बिहार में महागठबंधन की सरकार थी। अब माना यह जा रहा है कि नीतीश कुमार का बिहार में उस तरह का प्रभाव नहीं है जैसा पहले हुआ करता था। ऐसी परिस्थिति में माना जा रहा था कि बीजेपी नीतीश कुमार को 10-12 सीट देकर सेटल कर देगी, लेकिन जब सीट शेयरिंग का फाइनल फॉर्मूला आया तो नीतीश कुमार 16 सीट एनडीए में पाने में सफल हो गए और बीजेपी ने खुलेआम अनाउंस कर दिया कि नीतीश कुमार 16 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे। मतलब साफ है कि कुल मिलाकर वर्तमान राजनीतिक परिस्थिति में बीजेपी को नीतीश कुमार ने फंसा लिया। माना यह जा रहा है कि जब से RJD का कद बढ़ा है तब से बीजेपी बिहार को लेकर इनसिक्योर है। राम मंदिर का मुद्दा यूपी में तो चल सकता है, देश में तो चल सकता है, लेकिन बीजेपी को बिहार में डर सता रहा है कि इस एकमात्र मुद्दे से यहां पर लोकसभा चुनाव में शानदार प्रदर्शन करना आसान नहीं होगा। इसके अलावा कास्ट कॉम्बिनेशन भी मैच करना होगा और नीतीश के जानकार मानते हैं या बिहार की सियासत को समझने वाले राजनीतिक विश्लेषक मानते हैं कि बेशक नीतीश कुमार की हस्ती थोड़ी कम हुई है, लेकिन नीतीश कुमार बिहार के हाथी हैं। और कहावत है ना, जिंदा हाथी लाख का तो मरा हुआ हाथी सवा लाख का। तो नीतीश कुमार को अभी लोग मानते हैं कि 8-9 फीसदी वोट बैंक तो आराम से नीतीश कुमार के पास है और ऐसे में ये 8-9% वोट बैंक अगर बीजेपी के वोट बैंक के साथ जुड़ गया तब बीजेपी RJD को चुनौती देने के बारे में, महागठबंधन या इंडिया अलायंस को बिहार की 40 सीटों पर हराने के बारे में सोच सकती है। और अगर नीतीश साथ नहीं रहे या नीतीश ने कुछ और कदम उठा लिया या यू टर्न ले लिया तो फिर बिहार में 2019 वाला परफॉर्मेंस दोहराना बेहद मुश्किल हो जाएगा। तो देखा आपने कि आखिर कैसे नीतीश कुमार ने बीजेपी को एनडीए के सीट शेयरिंग में फंसा लिया। जानने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि RJD के साथ गठबंधन करके जब नीतीश ने सरकार बनाई तब RJD की ताकत को चाहे अनचाहे नीतीश कुमार ने अच्छा खासा बढ़ा दिया और यही एक वजह है कि RJD की बढ़ती ताकत की वजह से नीतीश कुमार एनडीए या बीजेपी की नजरों में इंपॉर्टेंट बने हुए हैं और 16 सीट बीजेपी उनको देने को तैयार हो गई है। बिहार की खबरों के लिए आप बने रहिए, देखते रहिए Bihar Tak.